एक मिनट में छीलिए किलो भर लहसुन। ऐसा वीडियो इंटरनेट पर बहुत वायरल हो रहा था, तो मैंने कहा भाई इसे ट्राई करना तो बिल्कुल बनता है, क्योंकि घर पर कभी-कभी पूरी फैमिली के लिए इतना ज़्यादा खाना बनता है कि लहसुन की ज़रूरत ज़्यादा पड़ जाती है, या कई बार घर पर कोई ओकेज़न होता है तब भी हमें लहसुन छीलने की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस ट्रिक को यूज़ किया जाए, अगर ये वर्क करती है तो मेरा काम आसान हो जाए। और साथ ही साथ मैं आपके साथ ये हैक भी शेयर कर दूंगी कि इसे ट्राई करना चाहिए या नहीं। तो वीडियो तो आपको आखिरी तक देखना ही देखना है, छोटा सा वीडियो है, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। वीडियो अच्छा लगे तो please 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 friend video को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अच्छा ना लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। लेकिन मैं कितने अच्छे अच्छे हैक्स आपके लिए लेके आती रहती हूँ और यूट्यूब पर या सोशल मीडिया पर ना जाने कितने वीडियो हैं जो वायरल होते हैं और बहुत से लोग उनको यूज़ करते हैं, कई लोगों का सामान बर्बाद हो जाता है। तो मैं नहीं चाहती कि ये वायरल हैक्स आप इस तरह से ट्राई करें, एक बार देख लीजिए ट्राई करने लायक है या नहीं है, तभी ट्राई करिएगा। तो भाई हमने भी लहसुन के छिलके अलग कर दिए हैं, कलियों को सभी को अलग कर लिया है। अब जैसा कि वीडियो में दिखाया जा रहा था कि एक पैन में थोड़ा सा नमक डाल के उनको रोस्ट करना है। एक्चुअली में नमक का तो मैं रीज़न जानती हूँ क्यों डालते हैं। नमक से क्या होता है, हीटिंग पावर ज़्यादा हो जाती है और कम टाइम ही हमें देना पड़ता है और लहसुन या कोई भी चीज़ होगी वो जल्दी हीट पकड़ लेती है। तो हम बस आधा मिनट के लिए इसको रोस्ट करेंगे, आधा से एक मिनट के लिए। ज़्यादा रोस्ट करेंगे तो ये भुन जाएंगी कलियाँ और हमें इनको पूरी तरह से भूनना नहीं है। मुझे लगता है कि हल्का सा रोस्ट करने से ऊपर का जो छिलका है ना वो उतर जाएगा। ठीक है, तो चलिए हमने यहाँ पर एक मिनट तक इनको रोस्ट कर लिया है और बस छू के चेक जरूर कर लेना कि ये गर्म हुई कलियाँ या नहीं। गर्म नहीं हुई है तो थोड़ा सा रोस्ट और कर लेना। अब मैं यहाँ पर लेके आई हूँ एक रुमाल, जो कि मैं अपने हस्बैंड जी का चुरा के लेके आई हूँ। जब भी मुझे साफ़ कपड़े की ज़रूरत होती है मुझे इनका रुमाल ही नज़र आता है। अब क्या करेंगे, इसकी जो कलियाँ हैं ना, नमक को अलग करते हुए सभी लहसुन की कलियों को हम इस कपड़े के ऊपर डाल देंगे और गरम-गरम में ही इसको हमें रब करना है, अच्छे से रगड़ना है। जैसा वीडियो में दिखाया जा रहा था इसकी पोटली बना करके रब करना है, मैं बिल्कुल वैसे ही इसको रब कर रही हूँ। तो भाई अब देखते हैं ये हैक सक्सेस होता है या नहीं, या ये भी बेवकूफ़ बनाने का काम है। चलिए वो तो हमें पता चली जाएगा। तो बस इस तरह से अच्छे से रगड़ते हुए दो तीन मिनट के लिए इसको अच्छे से रब करना है और उसके बाद अब मैं आपको दिखाती हूँ मैजिक, सारे लहसुन की कलियाँ छिली या नहीं। तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स कि कुछ ही लहसुन की कलियाँ छिली हुई हैं, बाकी के छिलके अलग नहीं हुए हैं। तो जिसकी छिलके अलग हो गए हैं वो मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। लगभग सात आठ लहसुन की कली ही इसमें छिली हैं। तो ये ट्रिक पूरी तरह से काम नहीं करती है। आ, मैं तो कहूँगी बस लगभग चालीस से पचास परसेंट ट्रिक ही काम करेगी। हाँ, इतना ज़रूर है कि इसके बाद जो उसका लहसुन का छिलका है इस तरह से आप रब करेंगे ना तो काफ़ी ईजिली निकल जाएगा। और रही बात हल्का सा रोस्ट होने की, तो इससे टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा क्योंकि भुने हुए लहसुन का टेस्ट और भी अच्छा होता है। तो आप चाहे तो इस हैक को ट्राई कर सकते हैं, बट मैं टेन में से इसको फाइव मार्क्स ही दूंगी। पूरी तरह से फुल मार्क्स नहीं दे पाऊंगी क्योंकि पूरी तरह से इसके जो लहसुन की छिलके हैं वो अलग नहीं हुए हैं। तो ठीक है, फिर मिलते हैं अगले हैक में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।